हेलो एवरीवन, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं broadcast engineering consultants India limited की तरफ से कुछ vacancies निकाली गई हैं। दोस्तों यहाँ पर आप वैकेंसी एडवर्टाइजमेंट नंबर देख सकते हैं। दोस्तों थोड़ा सा हम नीचे स्क्रॉल करें दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं ड्राइवर की यहाँ पर 10 vacancies निकाली गई हैं। और यहाँ पर जो एलिजिबिलिटी यहाँ पर रखी गई है ड्राइवर की पोस्ट के लिए, अगर आप टेंथ पास हैं और आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है फॉर हैवी व्हीकल्स का, आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है दोस्तों, नॉलेज है आपको मोटर मैकेनिज्म का और वर्किंग एक्सपीरियंस आपके पास तीन साल का है, तो आप यहाँ पर दोस्तों ड्राइवर की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप यहाँ पर ड्राइवर की पोस्ट के लिए सेलेक्ट होते हैं तो यहाँ पर आपके पास बीस हज़ार दो सौ दो आपको बीस हज़ार दो सौ दो रुपये पर मंथ आपको यहाँ पर मिलने वाला है। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा दोस्तों ये जो vacancies निकाली गई हैं ये अभी इंक्रीज भी हो सकती हैं, डिक्रीज भी हो सकती हैं, एज पर द रिक्वायरमेंट यहाँ पर ये चेंज भी हो सकती हैं। दोस्तों जो यहाँ पर प्रेफरेंस मिलने वाला है वो यहाँ पर लोकल कैंडिडेट्स को प्रेफरेंस मिलने वाला है। और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि no T A D A will be paid for attending, यानी कि अगर आप टेस्ट के लिए, इंटरव्यू के लिए, joining the duty on selection के लिए यहाँ पर अगर आप अटेंड करते हैं तो आपको यहाँ पर कोई भी ट्रैवल अलाउंसेस वगैरह नहीं दिया जाएगा। ठीक है, और ये जो फॉर्म आप इसके लिए अप्लाई करेंगे ये आपको ऑनलाइन ही यहाँ पर सबमिट करना है दोस्तों। और इसके लिए आप यहाँ पर BECIL की वेबसाइट पर जा सकते हैं जो कि है W W W dot B E C I L dot com. इस पर जाकर आपको कैरियर सेक्शन में जाना है। कैरियर सेक्शन में जाने के बाद आपको क्लिक करना है रजिस्ट्रेशन फॉर्म पे। ठीक है दोस्तों, और उसके बाद आप यहाँ पर ड्राइवर की पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा यहाँ पर लिखा, लिखा गया है कि दोस्तों कि कैंडिडेट को इन्फॉर्म किया जाएगा ईमेल के ज़रिए, स्किल टे-, टेस्ट के लिए, इंटरव्यू के लिए, इंटरेक्शन के लिए जो भी आपका होने वाला है वो आपको ईमेल के ज़रिए बता दिया जाएगा। इसलिए दोस्तों आप जो ईमेल आईडी यहाँ पर सबमिट करेंगे वो आप वैलिड ईमेल आईडी ही सबमिट कीजिएगा। ठीक है दोस्तों, थोड़ा सा हम नीचे स्क्रॉल करते हैं। नीचे स्क्रॉल होने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपकी कोई भी अगर आपको डाउट है, कोई भी क्वेरी होगी तो आप यहाँ पर इस ईमेल, ईमेल पर, इन ईमेल पर आप ईमेल कर सकते हैं या फिर इस कंटेक्ट नंबर पर कंटेक्ट भी दोस्तों करके इनसे पूछ सकते हैं। दोस्तों अगर इन पोस्टों की हम बात करें तो लास्ट डेट यहाँ पर क्या रहने वाली है, दस दिसंबर दो हज़ार बाईस, यानी दस दिसंबर दो हज़ार बाईस तक आप यहाँ पर ड्राइवर की ये जो पोस्टें निकाली गई हैं इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर हम फीस की बात करें इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करेंगे वो यहाँ पर सेवन स्टेप्स में कंप्लीट होगी। सबसे पहले आपको सिलेक्ट करना है एडवर्टाइजमेंट नंबर, उसके बाद बेसिक डिटेल्स को आपने यहाँ पर डालना है, उसके बाद एजुकेशनल डिटेल्स, वर्क एक्सपीरियंस वगैरह जो आपका है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है। फिर आपको अपलोड करना है photo, signature, birth certificate, tenth certificate, caste certificate, आपके पास जो भी है आप यहाँ पर अप्लाई कर लीजिए। उसके बाद आप यहाँ पर एप्लीकेशन को प्रीव्यू करेंगे और उसके बाद फिर आपकी पेमेंट यहाँ पर होगी। और पेमेंट आप कर सकते हैं क्रेडिट कार्ड से, डेबिट कार्ड से, नेट बैंकिंग, यूपीआई वगैरह से आप यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, email your scan documents to to the email ID mentioned in the last page of the application form. तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो फ़ोटो आपको अपलोड करना है उसका साइज़ वगैरह क्या होना चाहिए और किस फॉर्मेट में आपको ये अपलोड करना है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं only online only online payment of registration application process fees is applicable, यानी कि जो फीस आपने कटानी है वो आपको ऑनलाइन ही कटानी है। There will be no any other mode, यानी कि दूसरा कोई भी यहाँ पर मोड नहीं दिया गया है। दोस्तों अगर हम फीस की बात करें, यहाँ पर आप देख सकते हैं जनरल कैटेगरी वालों के लिए आठ सौ पचासी रुपये फीस रखी गई है, ओबीसी कैटेगरी वालों के लिए भी आठ सौ पचासी रुपये यहाँ पे फीस रखी गई है। S C S T category में आप आते हैं तो पाँच सौ इकतीस रुपये यहाँ पर फीस रखी गई है। एक्स सर्विसमैन वालों के लिए आठ सौ पचासी रुपये फीस रखी गई है। वोमेन के लिए आठ सौ पचासी पचासी रुपये फीस रखी गई है और E W S P H वालों के लिए पाँच सौ इकतीस रुपये यहाँ पर फीस रखी गई है। ठीक है दोस्तों, तो मैं होप करता हूँ दोस्तों कि आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी। So thank you very much.